कोलंबो का मैदान, एक मुकाबला खत्म होता है। यह मुकाबला श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच था। इसके बाद पाकिस्तान की टीम सारे के सारे खिलाड़ियों के साथ ड्रेसिंग रूम में जाती है। श्रीलंका की जब बस निकलती है, उस बस के निकलने के डेढ़ घंटे बाद, वन आवर एंड थर्टी मिनट्स, उस डेढ़ घंटे के बाद पाकिस्तान की बस निकलती है। अमूमन तौर पर दो टीमों की बस निकलने का अंतर सिर्फ पंद्रह मिनट का होता है, ज्यादा से ज्यादा बीस से पच्चीस मिनट और बहुत ज्यादा हुआ तो आधा घंटा। लेकिन उस दिन कुछ और हुआ। उस दिन यह हुआ कि पाकिस्तान की टीम ड्रेसिंग रूम में बैठी रह गई। बात हुई, कहा सुनी भी हुई, एक दो इधर उधर की बातें भी हुई। यह भी रहा कि हाँ भाई, टीम में तकलीफ क्या है, टीम में दिक्कतें क्या हैं, कहाँ हमने खराब किया, क्या हम बेहतर कर सकते थे, और विचारों में भेद भी देखने को मिला। ऐसी चीजें भी हुई जो अमूमन तौर पर बहुत जल्दी तूल पकड़ती हैं। तूल पकड़ना मतलब हुआ कुछ होता है, बातें कुछ और कही जाती हैं, जब वो निकलती हैं टीवी, यूट्यूब या फिर अखबारों में जब वो छपती हैं तो फिर कुछ का कुछ हो चुका होता है। हमारे यहां हिंदी में कहते हैं तिल का ताड़ बना देना। यही हुआ कुछ उस दिन जब श्रीलंका के अगेंस्ट पाकिस्तान को करारी हार मिली तो उसके बाद बवाल बहुत ज्यादा हुआ। हार का अंतर बहुत बहुत महीन था, बहुत कम था, आखिरी गेंद तक मैच गया था। लेकिन जिस तरीके से पाकिस्तान की टीम उस हार के बाद बाहर हो गई, वो बड़ी हार बन गई। और इस बड़ी हार के बाद एक बार फिर हमेशा की तरह, और मैं खास तौर पर यह कहूंगा कि पाकिस्तान की मीडिया ने जिस तरीके से खबरें चलानी शुरू करी, कुछ लोग एशिया कप को कवर करने के लिए कोलंबो में मौजूद थे और ये वही लोग थे जो उस रोज पाकिस्तान के कप्तान babar azam को प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुनने नहीं आए थे, लेकिन उन्होंने ये खबरें जरूर चलाई कि पाकिस्तान की टीम में फूट पड़ चुकी है, शाहीन शाह अफरीदी और babar azam के बीच न सिर्फ तू-तू मैं-मैं हुई है बल्कि हाथापाई भी हो गई है। कुछों ने तो यह भी कह दिया कि थप्पड़ भी चल गए। यह सब कुछ पाकिस्तान के ड्रेसिंग रूम से सामने निकल कर आया, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। बात हुई, विवाद हुआ, बात इतनी बढ़ी कि ऑब्वियसली वो एक आर्ग्यूमेंट में बढ़ी, लेकिन इसके अलावा ये कि भाई रिजवान ने आकर बीच बचाव किया और उसको भी इस तरीके से प्रेजेंट किया कि दोनों बाबर और शाहीन जैसे आपस में भिड़ने आ चुके हों एक दूसरे को। इन सारी की सारी चीजों को लेकर के हमने जो पूछा है पाकिस्तान में कुछ समझदार सहाफियों से, कुछ ऐसे जर्नलिस्ट से जो जो सही तौर पर चीजों को जानते हैं कि हुआ क्या है, जो कुछ भी नहीं कहते पाकिस्तान की टीम को लेकर, क्योंकि कुछ लोग एशिया कप में मौजूद थे जो जो ऐसे ऐसे शब्दों का प्रयोग कर रहे थे अपनी टीम के लिए जिसके बारे में आप कुछ कह भी नहीं सकते हो। मतलब जिस जो जो शब्द आप शायद लेने से इनकार कर दो, ठीक है भाई पाकिस्तान की टीम ने बुरा खेला, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप अपनी खबरें बनाने के लिए, अपने व्यूज के लिए आप जो है वो कुछ भी करवा दोगे। अगर एक कहा सुनी हुई है तो आप उसको थप्पड़ में बदल बदल दोगे पूरी तरीके से।
इन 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 सारी चीज़ों का जिक्र मैं आज इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मैं भी कोलंबो में था, कोलंबो से आज ही आया हूं, इन सारी चीज़ों के बारे में पता करने की कोशिश कर रहा था जो मुझ तक जानकारी मिली है। और अच्छी चीज़ ये हुई कि मैंने ये जानकारियां शेयर करने के लिए वीडियो तैयार कर दिया था कि तब तक ये तस्वीर हमारे सामने आ गई, जो कि अब से थोड़ी देर पहले सोशल मीडिया पर आई है। पूरी तस्वीर भी आपको दिखा देते हैं, मैसेज के साथ जो तस्वीर है वो आपके सामने इस समय पर है। और शाहीन शाह अफरीदी ने ये फैमिली, परिवार और उसके आगे दिल बनाया हुआ है। अब जरा मुझे आप ये बताइए, कौन से परिवार में नहीं होती तू तू मैं मैं? आपके परिवार में होती है, हमारे परिवार में होती है, बहस होती है, आर्ग्यूमेंट होता है, विचारों में भेद होना ये तो किसी भी, मतलब हम यहां लोकतंत्र को लेकर के कहते हैं कि डेमोक्रेसी में सबसे बढ़िया चीज यही है कि यार इधर से भी विचार आए, उधर से भी विचार आए, हर तरफ से आए। लेकिन यहां पर अगर दो बड़े खिलाड़ियों के बीच, ऑब्वियसली शाहीन एक बड़ा खिलाड़ी है, बॉलिंग ग्रुप का लीडरशिप, एक पूरी तरीके से लीडर है वो, जिस तरीके से वो गेंदबाजी कर रहा है पिछले कुछ समय में, वर्ल्ड के टॉप बॉलर्स में उसका नाम है। babar azam, ऑब्वियसली babar azam को जाहिर तौर पर बड़े टूर्नामेंट्स में अपने बल्ले से परफॉर्म और बेहतर करना पड़ेगा, वरना वो उसका असर उनकी कप्तानी में दिखने लगेगा। और यही हुआ यहां पर भी। पिछला एशिया कप देखिए, वर्ल्ड कप देखिए 2022 और ये वाला एशिया कप देखिए, अगर आप एक पैरेलल ड्रॉ कर पाए तो वो ये होगा कि babar azam द कैप्टन, वो तो एक तरफ, लेकिन babar azam द बैटर, उसकी परफॉर्मेंस अगर ढीली पड़ेगी या नीचे जाती जाएगी तो फिर वो उसकी कप्तानी को प्रॉब्लम में जरूर डालेगा। और ये हो रहा है, इस पर आप बात कीजिए, लेकिन आप बेवजह की चीजों को तूल मत दीजिए, बेवजह की चीजों को पकड़कर ऊपर मत उठाइए जिनकी कहीं कोई जगह नहीं है, जिनका कोई अस्तित्व नहीं है, जो हुई ही नहीं है, वो चीजें करा रहे हैं इस समय पर पाकिस्तान के जो सहाफी हैं। और जबरदस्ती एक फूट डाल रहे हैं ड्रेसिंग रूम में कि यार अब इनको ना, इनको कमजोर कैसे किया जाए, इनको, इनकी, इनकी जो एकता है, इनकी जो यूनिटी है, ये जिस तरीके से पिछले साल babar azam के लिए सारे के सारे खड़े हो गए थे कि भाई हमारा कप्तान है, हमारा कप्तान है, अब उस कप्तान को जो है वो कमजोर कैसे किया जाए, ये सारी की सारी चीजें सोशल मीडिया और मतलब इस पर बात लगातार कर रहे हैं, जो असल में हुआ ही नहीं। असल में बात सिर्फ इतनी है कि ऑब्वियसली मैं ये नहीं कह रहा कि कुछ नहीं हुआ उस दिन ड्रेसिंग रूम में, बहुत देर तक मीटिंग चली, जैसे मैंने आपको शुरू में ही बताया कि पाकिस्तान की टीम श्रीलंका की टीम के जाने के डेढ़ घंटा बाद निकली है। और बाबर उस दिन जब होटल में जा रहे थे, होटल की तरफ जा रहे थे babar azam, और जब वो बस से उतरे सिनेमन ग्रैंड होटल कोलंबो, उस दिन अगर आप बाबर का चेहरा देखते तो आपको लगता, क्योंकि मैंने कुछ डिसअपॉइंटिंग फेजेस में पाकिस्तान की टीम को देखा है, जिम्बाब्वे के अगेंस्ट हार के बाद या फिर यहां पर देखा है, बाबर का चेहरा इतना लटका हुआ आपको कभी नहीं दिखता। तो ऑब्वियसली हो सकता है ड्रेसिंग रूम में जो है वो आ, सबसे पहले बातें शुरू हुई हों, उसके बाद बातें जो हैं वो बढ़ी हों, और बातें जो है वो आर्ग्यूमेंट में भी तब्दील हुई होंगी, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और होता है, परिवार में होता है ऐसा, बड़े छोटों के बीच कहीं कोई सही गलत है वो होता है। लेकिन ये जिस तरीके की चीजें पाकिस्तान की मीडिया ने रिप्रेजेंट करी है, वो मेरे हिसाब से बिल्कुल सही नहीं है। आप अपनी टीम को और कमजोर कर रहे हो, आप अपनी टीम पर सवाल खड़े कर रहे हो just before the big World Cup, तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और इसीलिए जो शाहीन का ये ट्वीट है, मुझे लगता है बाबर की तरफ से भी कोई रिएक्शन ज़रूर आएगा। अगर नहीं भी आएगा तो इस पर क्लैरिटी ज़रूर मिलेगी, लेकिन शाहीन की तरफ से जो रिएक्शन आया है उसने इन सारी की सारी चीज़ों को कम तो निश्चित तौर पर कर दिया है। ख़त्म भी ये चीज़ें हो जाएंगी, क्योंकि देखिए <clears throat> झूठ बहुत तेज़ी से दौड़ता ज़रूर है, लेकिन एक वक्त पे आने के बाद उसका अस्तित्व पूरी तरीके से मिट जाता है। सच को वक्त लगता है लेकिन कायम सच ही रहता है। तो ये मेरे हिसाब से पाकिस्तान की मीडिया को थोड़ा सा समझना चाहिए, सीखना चाहिए। कुछ भी शब्द अपनी टीम के लिए प्रयोग नहीं करने चाहिए। और बहुत सीनियर सीनियर जर्नलिस्ट हैं जो कुछ भी बोल देते हैं अपनी टीम के बारे में, इन चीज़ों से खुद को बचा के रखना चाहिए। बाकी पाकिस्तान की टीम अपना बेहतर जानती है क्या करना है, कैसे करना है, किसको आगे ले जाना है, किसको नहीं ले जाना है। और अगर फील्ड में ख़राब भी करती है तो उसकी आलोचना कीजिए, रादर देन ये सब नहीं कि जो ड्रेसिंग रूम में जिसको जिसके बारे में आपको एक्सेस ही नहीं है, किसी की तरफ से कोई जानकारी आई होगी, जाहिर सी बात है किसी जर्नलिस्ट को तो अंदर नहीं जाने दिया जाता है। किसी ने खबर लीक करी, खबर लीक होने के बाद अगर उसने दो बताया तो चार बताना तो काम है, तो वो चीज़ जो है नहीं होनी चाहिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, आप तक हम लगातार जानकारियां पहुंचाते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।